BCCI secretary Jay Shah, क्या वो श्रीलंका क्रिकेट बोर्ड को कंट्रोल करते हैं? क्या वो डिसाइड करते हैं कि श्रीलंकन क्रिकेट बोर्ड किसे सेलेक्ट करेगी और कैसे Sri Lanka Cricket खेलेगा? ऐसा मैं नहीं कह रहा, ऐसा श्रीलंका के लेजेंडरी कैप्टन पहले जो रह चुके हैं Arjuna Ranatunga, उन्होंने आरोप लगाए हैं कि BCCI और स्पेसिफिकली Jay Shah का नाम डायरेक्टली तो नहीं लिया, उन्होंने कहा कि वही रन कर रहे हैं श्रीलंका के क्रिकेट और वही डिसाइड करते हैं टीम, और यही वजह है श्रीलंका का इतना बुरा हाल हो रखा है वर्ल्ड कप में। अब Arjuna Ranatunga ने यहाँ तक कह डाला कि सारी सिचुएशन इसलिए आई है जो Sri Lanka Cricket की इतनी ख़राब है कि वो पूरी तरह से BCCI के आगे घुटने टेक चुके हैं और BCCI ही सब कुछ डिफाइन करती है। अब यहाँ आपके मन में सवाल होगा, भाई इनको अचानक ऐसा क्यों लग रहा है कि सब कुछ BCCI कर रही है और क्यों श्रीलंका क्रिकेट बोर्ड, जिसको हाल ही में ICC ने सस्पेंड कर दिया, उसको सस्पेंड किया क्योंकि वो अपने एक तो क्रिकेट में पॉलिटिकल इंटरफेरेंस बहुत ज़्यादा है और जब वर्ल्ड कप चल रहा था तभी वहाँ की जो स्पोर्ट्स मिनिस्टर थे रोशन राणा सिंह, उन्होंने अपनी पूरी की पूरी बोर्ड को स्थगित करके नया बोर्ड बनाने की बात कर दी थी चलते वर्ल्ड कप में। फिर सुप्रीम कोर्ट ने पुराने बोर्ड को दोबारा रीइंस्टेट कर दिया, वहाँ के कोर्ट ने कहा कि नहीं नहीं पुराना बोर्ड ही रहेगा। इतना कुछ हुआ तो क्यों हुआ? क्योंकि मामला ये है कि यहाँ पॉलिटिक्स का गेम है। और Arjuna Ranatunga कौन है पहले ये भी जान लीजिए। देखिए, Ranatunga असल में श्रीलंका के पूर्व कैप्टन है और ये असल में नॉर्मल कैप्टन नहीं, एक लेजेंडरी कैप्टन है। 1996 में जब श्रीलंका ने वर्ल्ड कप जीता था, वो वर्ल्ड कप इंडिया पाकिस्तान और बांग्ला और बांग्लादेश में कंबाइंड हुआ था, मेनली इंडिया पाकिस्तान में हुआ था, पाकिस्तान में फाइनल हुआ था। वो वर्ल्ड कप जीत के श्रीलंका ने इतिहास रच दिया था, क्योंकि उससे पहले एक तो श्रीलंका बाद में क्रिकेट खेलना शुरू किया उन्होंने और एक बहुत ज़बरदस्त क्रिकेट खेली थी पूरी श्रीलंकन क्रिकेट टीम में, सबको चौंकाते हुए इंग्लैंड को हराया और पाकिस्तान को, पाकिस्तान को तो इंडिया ने हरा दिया था, उन्होंने ऑस्ट्रेलिया को हराया और ये वर्ल्ड कप जीत लिया। और ये वर्ल्ड कप की जीत ऐतिहासिक थी हर मायने में। और Arjuna Ranatunga इसके कैप्टन थे और एक नई टीम बिल्ड की, वर्ल्ड कप जीता, काफ़ी नाम सम्मान इनका। उसके बाद इन्होंने पॉलिटिक्स ज्वाइन की और बहुत ही प्रखर पॉलिटिशियन रहे हैं, कई सारी मिनिस्ट्री संभाल चुके हैं। अभी वर्तमान में ये जो Ranatunga हैं ये होल्ड कर रहे हैं श्रीलंका की पोर्ट्स और, और शिपिंग इंडस्ट्री। इससे पहले और भी कई मंत्रालय देख चुके हैं अलग अलग सरकारों में, तो पॉलिटिशियन बन चुके हैं। अब इनका आरोप यह है कि BCCI जो है वो क्रिकेट को कंट्रोल करती है और उन्होंने ही श्रीलंकन क्रिकेट को कंट्रोल कर रखा हुआ है और इनको एडमिनिस्ट्रेशन का बहुत शौक है। पहले श्रीलंका क्रिकेट बोर्ड के हेड भी रह चुके हैं ये, तो ये लगातार बयानबाजी करते हैं। और क्योंकि अभी गवर्नमेंट का पार्ट है और इसमें पहली बार नहीं, जब एशिया कप जो पाकिस्तान में होना था, BCCI के कहने की वजह से वो ऐसे मॉडल में हुआ कि आधा एशिया कप पाकिस्तान में हुआ और आधा एशिया कप श्रीलंका में हुआ, जिसमें श्रीलंकन बोर्ड को फ़ायदा भी हुआ। यहाँ तक कि अलग-अलग अवार्ड्स भी दिए गए उनके ग्राउंड्समैन को, ग्राउंड स्टाफ को, क्योंकि बारिश बहुत हो रही थी एशिया कप में और काफ़ी सपोर्ट किया था उन ग्राउंड स्टाफ का BCCI ने भी, जहां उनको कैश प्राइजेस भी दिए गए थे। लेकिन उसी समय से रणतुंगा साहब भड़के हुए BCCI के ऊपर। इन्होंने कहा कि पहले तो भाई जो रिजर्व डे एशिया कप में दिया गया था, इंडिया पाकिस्तान का मैच अगर बह जाता तो एक्स्ट्रा दिन था उस मैच को होने के लिए, जिसमें वो मैच हुआ और इंडिया ने पाकिस्तान को हराया। उस पर रणतुंगा ने कहा कि बहुत गलत है, ऐसा कैसे कर सकते हो, ये तो अनफेयर एडवांटेज है, जबकि पूरी दुनिया को पता है कि इंडिया पाकिस्तान के मैच से ही पूरे एशिया कप का रेवेन्यू आना था और उस रेवेन्यू का बड़ा शेयर श्रीलंका को गया, और क्योंकि श्रीलंका ने वो होस्ट किया इसलिए श्रीलंका को उससे पैसे की कमाई भी हुई। पर हुआ ये कि उस एशिया कप के फाइनल में श्रीलंका धराशायी हो गया, 51 पे ऑल आउट हो गया। फिर उसके बाद जब वर्ल्ड कप आया तो यहाँ भी नहीं चले, यहाँ भी 55 पे 56 पे ऑल आउट हो गए वो। तो श्रीलंका के ऊपर तभी से गाज गिरी हुई है क्रिकेट टीम के ऊपर कि भाई अच्छा परफॉर्म नहीं करे तो बहाना कुछ ना कुछ चाहिए, और उन्होंने बहाना लगा दिया किसके ऊपर, तो भाई BCCI कंट्रोल कर रही है, उन्हीं के चक्कर में टीम हमारी ख़राब सेलेक्ट हो रही है, और इसलिए पहले इस बोर्ड को हटाओ जो BCCI के अंदर है, एक नया बोर्ड बनाते हैं जो चीज़ें ठीक करेगा। और ऑब्वियसली सरकार इनकी है, सरकार ने स्पोर्ट्स मिनिस्टर हैं रोशन राणा सिंह है, उन्होंने कहा कि भाई बोर्ड को ख़त्म करो, और चलते वर्ल्ड कप में क्रिकेट बोर्ड को पूरा का पूरा बर्खास्त करके एक नया बोर्ड बना दिया, और नया बोर्ड बना के इनको ही इंटरिम कमेटी का हेड बना दिया कि भाई आप ही लीड करोगे। हुआ ये कि वहाँ की कोर्ट ने कहा कि भाई ऐसे नहीं चलेगा, ये जो बोर्ड है ये कैंसिल, और जो क्रिकेट बोर्ड पहले था उसको वापस लेके आओ और सही तरीके से सब कुछ करो। जब ये सब आईसीसी ने देखा तो आईसीसी ने कर दिया इनको बैन। अब जब से बैन हुए तब से Arjuna Ranatunga और तबाही मचाने लग गए कि भाई श्रीलंका की हालत जो हुई है ये इंडिया की वजह से हुई है। थोड़ी इसके बारे में और बात करेंगे, लेकिन इससे पहले एक इन्फॉर्मेशन है आपके लिए कि अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं और 2025 आपका टारगेट है तो आपके लिए एक सुनहरा अवसर है, क्योंकि PW ONLYIAS आपके लिए लाए हैं Foundation Batches 2025 के लिए केवल दस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में। बहुत ही अफोर्डेबल क्लासेस है at a very very cost effective price, जो आपको कहीं नहीं मिलेंगी इतनी quality classes at this price. बात प्राइस की भी नहीं है, बात है जो कमिटमेंट टुवर्ड्स द कोर्स है वो किया गया है कि इसमें आपको सब कुछ मिलेगा, from basics to every topic explained, आपके शेड्यूलिंग और करंट अफेयर्स और जितनी दिक्कतें हैं आप सब भूल जाइए, आप इसमें एनरोल करिए और अपनी प्रिपरेशन में लग जाइए। क्योंकि ये जो दिक्कतें होती है कि मैं बहुत दूर रहता हूँ, बहुत पैसे नहीं है, बहुत महंगे कोर्सेज होते हैं लाखों रुपए के, ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं। ये एक सुनहरा अवसर है जहाँ केवल ग्यारह हज़ार रुपये में ten thousand nine ninety nine में ही आपको ये कोर्स मिल रहा है, जो इंग्लिश में भी उपलब्ध है, इंग्लिश में भी उपलब्ध है, हिंदी में भी उपलब्ध है, टाइटन और Sankalp 3.0 कोर्सेज के नाम से। तो आप ज़रूर ज्वाइन करें कोर्सेज अगर आपको लगता है कि आपको ज़रूरत चाहिए, हेल्प चाहिए आपको अपनी प्रिपरेशन में दिशा देने में, तो आप इसका लिंक हमारे यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से या फिर कमेंट में भी पिन मिल जाएगा आपको लिंक, जिससे आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। तो have a look, अगर आपको लगे कि आपको ज़रूरत है और जो होनी भी चाहिए, बहुत लंबी जर्नी है, वह बहुत हेल्पफुल हो सकता है आपके लिए कोर्स, तो इसे देखिए। और अब आते हैं, जैसे हम कोर्स की बात कर रहे थे लंबी कहानी, उसी तरह Arjuna Ranatunga की भी लंबी कहानी है। जब से वर्ल्ड कप जीता, मिनिस्टर बने, अभी भी मिनिस्टर हैं, सरकार में दखल है, इनको बहुत दिक्कत है BCCI से। BCCI से दिक्कत होने का कारण क्या है कि अब देखिए आगे वर्ल्ड कप कहाँ होना है, पहले वो देखते हैं। 2023 का वर्ल्ड कप जो है ओडीआई का, वो इंडिया में हो रहा है। 2024 में टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप है यूएसए और वेस्ट इंडीज़ में। 25 की चैंपियंस ट्रॉफी पाकिस्तान में, 26 में जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप है वो इंडिया में, 27 का वर्ल्ड कप है साउथ अफ्रीका में मुख्य रूप से, 28 का T twenty world cup Australia New Zealand, 29 का चैंपियंस ट्रॉफी इंडिया में, 2030 का जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप है इंग्लैंड में, और 2031 का वर्ल्ड कप आईसीसी वाला वनडे वाला फिर इंडिया में। हर दो इवेंट के बाद इंडिया में वर्ल्ड कप आता है, ठीक। और इतना ही नहीं, जो एशियन गेम्स पाकिस्तान में होनी थी, इंडिया ने कहा हम पाकिस्तान नहीं जाएंगे, उसे शिफ्ट करा के लेके चले गए कहाँ, तो श्रीलंका में। और तो और बातें यहाँ तक है कि एशिया का जो शेयर होता है, जो अभी जो हम शेयर देखते हैं एनुअल अर्निंग में, उसमें 231 मिलियन डॉलर जो होते हैं टोटल शेयर जो आईसीसी का है, वो केवल अकेले BCCI को मिलता है। यानी 38% जो शेयर है टोटल अर्निंग्स का वो इंडिया को जाता है। और बाकी देशों को देखो, न्यूजीलैंड को 28%, पाकिस्तान 34, ऑस्ट्रेलिया 37 मिलियन, ऐसे मिलियन में मिल रहे हैं, और इनको 38% मिला, बाकी को 6%, 2%, 7% ऐसे पैसे मिलते हैं। मतलब एक बड़ा शेयर अकेले इंडिया ले जाती है। और इंडिया, ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड को ही ज़्यादा शेयर मिलते हैं। बाकी आप देखो ऑस्ट्रेलिया को भी सिर्फ 6.25% मिला, उतना ज़्यादा परसेंटेज मिला नहीं, मैक्सिमम इनको मिला। यानी जो मैक्सिमम अर्निंग्स है वो भी BCCI ले जाती है। और इनका ही, इनके कही वाली बात की जाती है, क्यों ऐसा होता है? इसके पीछे वजह यह है कि BCCI यानी इंडियन क्रिकेट से 85% जो कमाई होती है पूरे आईसीसी की, वो इंडिया से ही हो रही है। तो ये 38% जो इंडिया को मिल रहा है ना, ये कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि इंडिया अकेले 85% कंट्रीब्यूट कर रही है। जो आईसीसी की कमाई है उसमें से 85% शेयर जो है इंडिया से ही आता है, तो जस्टिफाइड है वो इंडिया को उतना बड़ा शेयर मिलना। लेकिन इससे बाकी बोर्डों को काफ़ी दिक्कतें होती हैं, खासतौर पर श्रीलंका को, जहाँ की पॉलिटिक्स भी गर्म है। और तो और मौका तब गर्म हुआ जब 2025 में पाकिस्तान में चैंपियंस ट्रॉफी होनी है। इस ट्रॉफी के लिए क्वालिफाई करने के लिए जो दुनिया की 8 टीमें थी वर्ल्ड कप में, जो टॉप 8 टीम्स थी, वही जाती इसको खेलने। श्रीलंका क्योंकि इतने मैच हारी है तो वो क्वालिफाई नहीं कर पाई, तो श्रीलंका अब शायद चैंपियंस ट्रॉफी का पार्ट नहीं बन पाएगी, क्योंकि टॉप 8 टीमें ही चैंपियंस ट्रॉफी खेल सकती हैं। उसको लेकर भी ये काफ़ी शर्मनाक लगा उन्हें कि भाई एक ऐसी टीम जो वर्ल्ड कप जीत चुकी है वो अब चैंपियंस ट्रॉफी नहीं खेल पाएगी, जबकि अफगानिस्तान ज़रूर जाएगी ये खेलने के लिए, क्योंकि अफगानिस्तान की पोजीशन अच्छी है। तो ये काफ़ी जिसे कह सकते हैं कि शर्मनाक रहा as a world cup Sri Lanka के लिए। और उसके बीच में उनके बोर्ड को बर्खास्त किया गया, इनको इंटरिम चीफ बनाया गया, दोबारा इनको हटा दिया वहाँ की कोर्ट ने। तो आरोप तो लगाने थे, कहीं ना कहीं ठीकरा फोड़ना था। और आईसीसी का भी कहना है भाई इतना पॉलिटिकल इंटरफेरेंस है, तो इस चक्कर में उन्होंने और इनको सुना दी कि भाई जो गवर्नमेंट कर रही है वो गलत कर रही है। तो Arjuna Ranatunga का एक लंबा इतिहास रहा है Cricket World Cup जीतने के बाद से हमलावर होने का BCCI के खिलाफ। और उसके पीछे वजह ये बताई जाती है क्योंकि BCCI का शेयर थोड़ा ज़्यादा मिलता है, BCCI की सुनी जाती है, और रियलिटी यही है कि BCCI की आईसीसी में सुनी, सुनी जाती है। लेकिन इसके बाद जो अभी वो दावे कर रहे हैं कि हमारा सिलेक्शन बोर्ड तक ये डिसाइड कर लेते हैं, प्रेशर डाल रहे हैं और एशिया कप में बेमानी हुई और वर्ल्ड कप में गलत हो रहा है, तो ये एक कॉन्स्पिरेसी की तरफ जा रहा है। कि आपको लगता है कि जितना आरोप BCCI की तरफ लगाया जाता है, जब किसी को 85% अगर मान लो जो हम फिल्में देखते हैं उनमें कहते हैं लोग शाहरुख खान, सलमान खान, अक्षय कुमार ज़्यादा पैसे लेते हैं, बाकी एक्टर्स को उतने पैसे नहीं मिलते, क्योंकि भाई उनके नाम पर फिल्म देखने जाते हो आप, तो पैसे जो कमाई होती है हीरोज़ के नाम पे होती है। अगर वही किसी छोटे एक्टर जो स्मॉल रोल करे उनके नाम पर आप फिल्म देखने जाओ तो उनको भी ज़्यादा पैसे मिलेंगे, राइट। तो जो पैसे कमाता है उसी को ज़्यादा पैसे मिलते हैं। इसी तरह स्पोर्ट्स पर्सन के लिए भी कहा जाता है ना कि विराट कोहली को जितने पैसे मिलते हैं उतने किसी को नहीं मिलते। क्यों? क्योंकि वो ज़्यादा इंपैक्ट डालते हैं गेम में, ज़्यादा व्यूअरशिप लाते हैं गेम के लिए। तो उसी तरह BCCI has been the biggest contributor. World cricket में फैलाना ज़रूरी है वर्ल्ड को, लेकिन ऐसे बेबुनियाद आरोप लगाना ये गलत है। इनका ये भी कहना था कि रूल चेंज किए गए इंडिया पाकिस्तान मैच के लिए भी। क्यों? क्योंकि वर्ल्ड कप से पहले इंडियन BCCI ने जो ओपनिंग सेरेमनी थी वो इंडिया पाकिस्तान के मैच से पहले प्रोग्राम किया, पर ओपनिंग सेरेमनी नहीं की। इस पर काफ़ी क्रिटिसिज्म भी हुआ और जो जायज़ भी है, लेकिन जो राणातुंगा आरोप लगा रहे हैं ये बिल्कुल कोई सेंस नहीं बन रही है इसके, और ये पूरा का पूरा दिख रहा है कि Arjuna Ranatunga को श्रीलंका बोर्ड पे कंट्रोल चाहिए और उनको थोड़ा सही नहीं लग रहा कि अभी के जो बोर्ड के चेयरमैन हैं उनके BCCI के साथ संबंध अच्छे हैं, एशिया कप भी श्रीलंका में करा दिया, अब मौका मिला है जब लोहा गर्म है, श्रीलंका क्रिकेट टीम परफॉर्म नहीं कर पा रही, तो वो हमलावर हो रहे हैं BCCI के खिलाफ भी और श्रीलंकन बोर्ड के खिलाफ भी, और बर्खास्त भी करवा ही दिया था, लेकिन वो दोबारा आ गई और इस बीच में आईसीसी ने हटा दिया। अब तो श्रीलंका की फुटबॉल वहाँ पर वो सस्पेंड हो चुकी है, वहाँ की क्रिकेट सस्पेंड हो चुकी है। तो शायद ये सस्पेंशन कुछ टाइम का ही है, दोबारा श्रीलंका को जो आईसीसी में जगह मिल जाएगी अगर पॉलिटिकल इंटरफेरेंस कम हो, क्योंकि वो वार्निंग की तरह है। लेकिन चैंपियंस ट्रॉफी से तो श्रीलंका बाहर हो चुकी है, जो श्रीलंका के लिए शर्मनाक चीज़ है। तो ये था ये मुद्दा। आपको क्या लगता है कि क्या BCCI को जितनी गालियाँ दी जाती हैं कुछ बाकी बोर्ड के द्वारा, क्या वो जस्टिफाइड भी हैं या बस जो आसानी से दिख रहा है उस पर हमले बोल रहे हैं, जबकि पूरा क्रिकेट अकेले BCCI के दम पर ही आज के टाइम में रन कर रहा है। ये था आपका वीडियो, देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Keep on watching GyanKosh and have a nice day.